हेलो दोस्तों जैसा कि आप सभी के CDP की जो क्लासेस हैं वो कांटेन्यू चल रही हैं तो फिर से हाजिर हैं हम लोग एक नई सीरीज के साथ तो फटा फटा आप लोग जो है वीडियो को शेयर कर दीजिए नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए तो स्टार्ट करते हैं अज़का कोशन पहला कोशन आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे जिमनलिकित में से कौन सा विकास का सिधान्त है ये आपको बताना है ऑप्शन ए है सभी की विकास दर्समान नहीं होती है बी है विकास हमेशा रेखी होता है सी है ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिय नहीं है डी है विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतर संबंदित नहीं है तो इसमें पूछा है कौन सा विकास का सिधान था यह आपको बतारा है option A देख पारेंगे आप सभी की विकास दर समान नहीं होती है दोस्तों यही आपका correct आंसर होगा option A क्योंकि दोस्तों विकास की जो प्रक्रिया होती है वो जो है अवीराम गती से जो निरंतर चलती रहती है पर यह गती कभी तीवरु वह कभी जो मंद हो जाती है उदाहरण के तोर पर अगर हम बात करें जैसे शरीर के कुछ भाग को कुछ किसी पार्ट को हम ले लें तो इसका जो कुछ पार्ट में विकास जो है तेजी से होता है और कुछ में धीरे-धीरे होता है यानि कुछ में तीवर गर्ती से कुछ में मंद गर्ती से होता है तो इस तरह से सभी की विकास दर समान नहीं होती है option A आपका correct हो जाएगा अगला question हम लोग देखते है दोस्तों मानो का विकास जो होता है प्रतेग छेतर में साथ साथ होता रहता है साथ ही साथ उनमें जो आपस में सामंजस से भी अस्तापित होता रहता है और वे जो है एक दूसरी के पूरक के रूप में कारे करते रहते है और मानव विकास में सबसे महतुपूर होता है मनुवज्यानिक विकास सबसे महतुपूर जो होता है दोस्तों वो मनुवज्ञानिक विकास होता है इसमें मानो किसी भी कारे को करने के लिए मांसिक रूप से उन्हें तयार होना चाहिए उसके बाद जो है वो उस छेत्र के बारे में जानकारे ले और उसी अपने संग्यान में लाकर उस पर विचार करता है तो पहले पर आपका मनुवज्ञानिक आएगा सेकेंड पर आएगा आपका संग्यानात्मक ठीक है और उसके बाद जो है दोस्तो उस पर अपने विचारों को सोज समझ कर उसे प्रस्तुत करता है और अंत में जो है समाजिक विकाश की उसकी आवशकता होती है तो हमारा जो first होगा मनुवएग्यानिक होगा second पर संग्यानात्मक आपका आएगा थार्ड पे समिगात्मक आएगा और फोर्ट पे समाजिक आएगा तो option C आप देख पारोंगे मनुवैग्गानिक, संग्यानात्मक, समिगात्मक और समाजिक ये option C आपका correct answer होगा अगला question देखते हैं एक शिचिका पाठे वस्तु और फल सब्जियों की कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है विद्यार्थि इस जानकारी को अपने पूरो ग्यान से जोडते हैं और पोशर की संकिल्पना को सीखते हैं यह उपागम जो है किस पर आधारित है यह आपको बताना है option A है अधिगम के शास्त्री अनुबंदर B है पुनरपलन के सिदांत C है अधिगम के सक्री अनुबंदर D है ग्यान के निर्माड जैसा कि question आप लोग समझ पारूँगे एक सिचिका पाठ्यवस्त और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यारतियों से चर्चा करती है विद्यारति इस चानकारी को अपने पूरो ज्यान से जोड़ते हैं और पोशर की संकिल्पना को सीखते हैं यह उपागम किस पर आधारित है यह आपको बताना है तो दोस्तों यह किस पर आधारित है ग्यान के निर्मार पर आप्शन डी आप देख पारे होंगे यह करेक्ट हो जाएगा दोस्तों ग्यान के निर्मार को अच्छे तरीके से जो बच्चे होते हैं चात्र के मस्दिक्स में जो अस्थापित करने के लिए उसका चित्र बना कर उसकी बारे में चर्चा करके उन्हें अच्छी तरह से जो है समझाया जा सकता है साथ ही विशेवस्त को उनके जो पुर्व के ग्यान है उससे रिलेट करके उससे जोड़ करके उन्हें नए ग्यान को जो है सरलता से हम ग्रहड करवा सकते हैं समझा सकते हैं तो ये सारी चीजें आपकी option D आपका जो है correct हो जाएगा इसमें अगला question देखते हैं जब बच्चे की दादी उसे उसकी मा की गोच से ले लेती है तो बच्चा रोने लगता है बच्चा किसके कारवर रोता है option यह समाजिक दुश्चिंता बी है समिगात्मक दुश्चिंता सी है अजनभी दुश्चिंता डी है वियोग दुश्चिंता तो इसमें आपका correct क्या होगा जब बच्चे की दादी उसे उसकी मा की गोच से ले लेती है तो बच्चा रोने लगता है वो किसके कारड रोता है दोस्तों वो समिगात्मक दुश्चिंता के कारड रोता है option B जो है यह आपका correct होगा ठीक है उसमें जो है मोवश्च चमिगात्मक दुश्चिंता उत्पन होती है ठीक है तो इसी वज़े से वो option B ही आपका correct हो जाएगा अगला question अब हम लोग देखते हैं शिच्चा के संदर में समाजी करड से तात परे है option A है अपने समाजी करड से तात परे है यह आपको बताना है तो दोस्तो option C देख पारोंगे समाजी क वाता वरड में अनुकूल और समायोजन option C आपका correct आंसर हो जाएगा सिच्चा समाजी करड की परकिरिया को सरल बना दिये क्योंकि सिच्चा के माध्यम से जो है मनुसे समाजीक मुल्यों आदर्शों वेवारों को सीखता है और अपने आपको उसकी अनुरूप बनाने का प्यास करता है तो option C आपका इसमें correct रहेगा अगला question देखते है राज्यस्तर की एक एकल गायन प्रतियोगिता के लिए विदार्थियों को तयार करते समय एक विदाले लड़कियों को वरियता देता है ये दर्शाता है option A है वैश्विक प्रवरिति B है प्रयोजनात्मक उपागम C है प्रगतिशील चिंतन D है लेंगिक पुरुवगरा दोस्तों जब किसी संस्था या फिर कच्छा में लिंग के आधार पर किसी एक वर्ग को वरियता दी जाती है ना तो इस प्रक्रिया को जो है लेंगिक पुरुवगरा के नाम से जाना जाता है तो option D आप देख पा रहे होंगे लेंगिक पुरुवगरा यह आपका करेक्ट होगा अगला question देखते हैं दोस्तों आप लोग नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेगा कि बहुत सारे ऐसे ब्यारती है जो वीडियो तो देखते हैं अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग कर लिजेगा विल ऐको प्रेश कर लिजेगा ताकि आपको नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता है और दोस्तों वीडियो को जादा जादा शेयर करिएगा ताकि अगर आप पैसा करते हैं दोस्तों तो मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा और जो भी मिस्टिक आपको लगड़ा होगा कि कुछ मिस्टिक है या फिर कुछ ना समझ में आया तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करिए ठीक है मैं उसको नेक्स वीडियो में सॉल कर दूंगी वाइगोस की बच्चों के सिखने में निम्ना लिखित में से किस कारक की महतुपड भूमिका पर बल देते हैं ऑप्शन ए है आनवनशिक बी है नातिक सी है शारिरिक डी है समाजिक दोस्तों वाइगोस की से रिलेटेड आपका एक कोशन बनता ही बनता है यह आपका बहुत ही इंपोर्टेंट है यहां से आपका एक प्रिशन बनता है वाइगोस की जिन प्याजे जहां जहां लगेगा मैं आपको बहुत उन चीजों को किलियर कर दूंगी ठीक है तो इसका आंसर आप लोग करिए इसका जो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा वो करनी चाहिए किसी बालक का जैसे समाजिक करण जिस समाजिक सांस्कृत परिप्रेच में हुआ रहता है उसी के अनुरूप उसमें जो है भाव है विचार है दिरिश्ट कोर है मानसिक चमताओं का विकास होता है ठीक है तो इससे रेलेटेड आपका कोई कोशन बनेगा तो आ सिधांध सि है समाजिक स्थय के सथांध के सिधांध सेंग्यानात्मग विकास के एक सच आपने के बहु बुद्धी सिधान्त, option B आप देख पा रहे हैं, यह आपका correct answer होगा, इनकी अनुसार दोस्तों, gardener के बहु बुद्धी के सिधान्त के अनुसार जो है, बुद्धी का स्वरूप एक कांकी ना होकर बहु कारकी होता है, तो option B यह आपका correct होगा, अगला question देखते हैं एक शिचिका अपने आप में कभी भी पृष्णों के उत्तर नहीं देती, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समोच चर्चाएं और सयोगात्मक अधियम अपनाने के लिए पृष्षाहित करती है, यह उपागम किसके सिधान्त पर आधारिता है, option A है अ आप में कभी भी पृष्णों का उत्तर नहीं देती है, और वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए समोच चर्चाएं और सयोगात्मक अधियम अपनाने के लिए पृष्षाहित करती है, तो यह उपागम जो होगा दोस्तों यह सक्रिय भागिदार्था के सि जित विवस्त था, भी है शिच्चड अधिगम संसादनों की उपलब दित्ता, सी है विश्यवस्त या अधिगम अनुपहों की प्रकृती, दी है विश्यवस्त में प्रवीड़ता, इसमें से कौन सा सिच्चक से समन्देत अधिगम को परभावित करने वाला कारक है, यह आ साथ ही साथ उसे अन्य विश्यों के बारे में जो है कि सामाने जानकारी भी होनी चाहिए उस सिच्चक को, तो अप्शन टी आपका करेक्ट होगा, तो दोस्तों यह थे आज के 10 कोशन और आप लोगों को कैसे लगे, आप लोग अपना फीडबैक जरूर दीजेगा, और इन